हेलो एंड वलकम तो मैं चैनल अपना इंशुरेंस वाला हेलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि कैसे आप अपना इंशुरेंस का पेमेंट प्रीमियम पेमेंट कर सकते हैं वो भी एक मिनेट में घर बैठे बैठे जी हाँ फ्रेंड्स आप अपने मोबाइल फोन की हेल्प से घर बैठे बैठे अपने इंशुरेंस का प्रीमियम पे कर सकते हैं और जो एप हम यूज करने जा रहे हैं पेमेंट के लिए वो है एमजन एप मैं अपने मोबाइल स्क्रीन में लाइव आपको दिखाऊंगी कि कैस से आप एमजन एप की हेल्प से अपना प्रीमियम पे कर सकते हैं ओनलाइन तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ हमारा एमजन एप जब आप ओपन करते हैं तो इस तरिकी की स्क्रीन आती है इसमें आपको जाना है एमजन पेपर हो सकता है कि एमजन पे का ऑप्श तो आप यहां से त्री लेफ्ट साइड में थ्री लाइन्स है उस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहां पर बहुत सारे ऑप्षिन दिये होंगे जिसमें जाकर आप Amazon पर क्लिक कर सकते हैं और आपका Amazon पर Amazon पेपर क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरीके से बहुत सारे ऑप्षिन साते हैं जैसे Mobile Recharge, Build, Donate तो आपको सबसे लास्ट में जाना है जो है Explore All जब आप Explore All पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से अगर आप Recharge करना चाहते हैं Mobile में तो यह Recharge का ऑप्षिन है कोई Bill आप Pay करना चाहते हैं तो Pay Bills का Option है Ticket Book करना चाहते हैं किसी को Gift Card करना चाहते हैं हम यहाँ पे Insurance के Premium पे करने जा रहे हैं तो हम जाएंगे Insure and Invest Option में इसमें अगर आप Car Insurance का करना चाहते हैं आप Bike Insurance का Payment करना चाहते हैं अब मैं यहाँ पे Life Insurance का Payment करने चाहती हूँ तो Insurance Premium को मैं यहाँ पे Opt करूँगी इसे क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद यह Options आएंगे यहाँ पे लिखा हुआ है Select Insurer जब आप इस पे जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए यह बहुत सारी Companies कूल जाएंगी जो आपको Insurance Provide कराती है तो हमें मुझे कौन सा Option चाहिए मैंने कौन सा Payment करना है वो है LIC का तो मैं LIC को क्लिक कर दूँगी क्लिक करने के बाद यह आपको शो करेगा कि आपको अपने Policy Number इसमें फिल करना है इमेल आइडी एक ले लीजिए जिसमें आप चाहते हैं आप एक इमेल आइडी यहां जरूर डालिएगा जिससे आपका जो बिल आएगा वो इसमें आएगा इस तरीके से पूरी डिटेल फिल करनी है आपको यहां पे LIC Option चूज करना है फिर यहां पे आपको Policy Number अपना फिल करना है जिस Policy का Premium आप पे करना चाहते है और यहां पे आपको इमेल आइडी तो इस तरीके से मैंने इमेल आइडी और अपना अब आप इसमें Fetch Premium करिए जब आप Fetch Premium करेंगे तो यह आपको इस तरीके से Option शो करेगा कि आपको कितना amount पे करना है मेरी जी Policy है उसका amount है 4,986 जो मैं पे करने जा रही हूँ और date भी आपको बता देगा अब इसके बाद आगे आप इसे continue करिए जब आप continue करेंगे तो उसके बाद यहां नीचे देखे Swipe to Pay आएगा तो जैसे आप swipe कर देंगे तो यह payment होना शुरू हो जाएगी मैं swipe कर चुकी हूँ और उसके बाद यह payment confirmation लेगा और यह आपको show भी करेगा कि आपने अपनी policy इस policy number लेगा तो फ्रेंट्स पेमेंट करने के बाद आपको इस टाइप के दो messages आपके फोन में आएगे notification message और आपके mobile phone में इस टाइप का message आएगा जिसमें बताया जाएगा कि आपने इतना payment अपना premium payment कर दिया है तो फ्रेंट्स यह आपके email account में यह receipt इस टाइप से आएगी जो आपने premium payment करते time जो email id डाला था उसी email पे आपको यह receipt आएगी जिसमें आपका date और कितना आपने premium जमा किया है आपका policy number, order id पूरी details आपका नाम amount कितना payment किया है पूरी detail आपकी receipt में आपको मिल जाएगी Thank you for watching, please like subscribe, share and press the bell icon